फ्रेंड्स, यूपी scholarship से रिलेटेड जो है एक मैसेज आप लोगों के व्हाट्सएप पे सर्कुलेट हो रहा है। उसमें बताया जा रहा है कि जिनका भी बैंक अकाउंट एनपीसीआई से मैपिंग नहीं है उनको जो है उनका scholarship नहीं आएगा। ये आप लोगों को भी मैसेज मिला है और आप लोग बहुत पैनिक भी हो रहे हो कि ये क्या है, ये अब ये कौन सा नया जो है एनपीसीआई का आ गया और इससे क्या होने वाला है। क्या अगर एनपीसीआई आपके बैंक अकाउंट से कनेक्टेड नहीं है तो क्या जो है आप लोगों को scholarship नहीं मिलने वाला है, इस तरह की मैपिंग नहीं है तो। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग जो है इस एनपीसीआई जो एक फिर से आप लोगों के लिए एक जो टेंशन आ, आ गई है उसके बारे में बात करेंगे। इवन ये चीजें हैं लेकिन आप लोगों को इसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं थी। NPCI Kya Hai और ये कैसे जो है चेक किया जाता है और ये कितने अकाउंट के साथ हो सकता है। आपका बैंक अकाउंट बहुत सारा हो सकता है, एक नाम पे जो है आप लोग चार या पांच बैंक अकाउंट नंबर रखते हो तो उसमें किसमें किया जाता है, ये सभी चीजें आपको डिटेल से मिलेंगी, इसीलिए इसको स्किप मत कीजिएगा। आपको scholarship के लिए बहुत जरूरी है ये वीडियो कि आप लोग का scholarship आएगा या नहीं आएगा। और वैसे कैंडिडेट, वैसे स्टूडेंट जिनका कि रिजेक्टेड बाय बैंक लिख देता है, और पिछली बार भी ऐसा हुआ है कि स्टूडेंट्स का जो है लास्ट मोमेंट तक जो है scholarship नहीं आया और उनको एक्चुअल में प्रॉब्लम ही नहीं समझ में आई कि क्यों नहीं हुआ। उस समय भी यही प्रॉब्लम थी, एनपीसीआई के चक्कर में ही स्टूडेंट फंस गए थे और जिनका scholarship नहीं आया। तो आप ना फंसे, इसके लिए इस वीडियो को पूरा अच्छे से समझिएगा कि एनपीसीआई है क्या और ये कौन सा नियम है जो बनाया गया है, ठीक है। सो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए। सबसे पहले तो हम ये समझते हैं कि NPCI Kya Hai. देखो, एनपीसीआई का अगर मैं पूरी तरीके से आपको फुल फॉर्म बताऊं तो ये है National Payment Corporation of India, और ये एनपीसीआई जो है गवर्नमेंट ने आप ही के फायदे के लिए किया हुआ है। पहले क्या होता था कि जो भी योजनाएं होती थी वो किसी एक के अकाउंट में आता था और फिर उसके बाद से आपको ट्रांसफर किया जाता था, तो बीच वाले जो लोग रहते थे वो पूरा पैसा खा जाते थे और आपको बस चवन्नी भर मिलता था, राइट, ये होता था। अब गवर्नमेंट ने नया रूल बनाया है कि डायरेक्टली बीच का कोई पार्टी ही नहीं रहेगा, डायरेक्टली जिसको अमाउंट सेंड करना है उनके अकाउंट में जाएगा, ठीक है। ये लेकिन अकाउंट में जाने के लिए इसको डीबीटी भी बोलते हैं। डीबीटी है डायरेक्ट बेनिफिट जो है वो ट्रांसफर बोला जाता है, मतलब पैसा जो है डायरेक्टली जिसको देना है उसके अकाउंट में जाए, ठीक है। ये नियम बनाया गया है। ये पहले की होता क्या था कि हर किसी के नाम पर जो है चार या पांच अकाउंट होते थे, तो उसमें से गवर्नमेंट जो है बैंक वाले खुद से ही एक कोई भी अकाउंट सेलेक्ट करके और उसमें आपका NPCI mapping कर देते थे। NPCI mapping करवाना बहुत जरूरी है। एनपीसीआई अगर मैपिंग है तो गवर्नमेंट के थ्रू डायरेक्ट अमाउंट जो भी आपका योजना के तहत दिया जा रहा है, जैसे भी ये scholarship स्टूडेंट को दिया जा रहा है, बहुत सारी उज्ज्वला योजना है, बहुत सारी सरकारी योजनाएं होती है, तो वो उन्हीं के अकाउंट में आएंगी, वही अकाउंट में आएगा जहां पे NPCI mapping होगा। याद रखना, बैंक अकाउंट आपका चाहे चार हो पांच हो, लेकिन जो NPCI mapping जो किया जाता है वो सिर्फ एक ही अकाउंट के साथ होता है। और वो आपको चेक भी करना होता है कि आपका अकाउंट जो भी बैंक नंबर आप डाल रहे हो वो एक्चुअली में NPCI mapping है या नहीं, ये चेक किया जाता है। पिछली बार का एक मैं सिचुएशन बताऊंगी, स्टूडेंट ने जो है अपना बैंक अकाउंट नंबर डाला है और उसको मैसेज भी आ गया कि जो है आपका scholarship क्रेडिट कर दिया गया है आपके अकाउंट में, लेकिन जो एक नंबर जो डाला गया था बैंक का, उस नंबर में, उस अकाउंट में जो है स्टूडेंट को पैसा नहीं आया। तो फिर पैसा गया कहाँ? स्टूडेंट ये भी सोच रहे थे और बहुत सारे क्वेश्चन मुझे पिछली बार मिले थे कि मैम हमारा जो है मैसेज आ गया है कि क्रेडिट हो गया लेकिन हमारे अकाउंट में नहीं आया। तो वो उस अकाउंट में गया होगा जिस अकाउंट से आपका एनपीसीआई था। NPCI mapping जिस भी अकाउंट में रहे, चाहे ऐसा हमारा होता है ना कि हम लोग जो है अकाउंट बहुत पहले ही छोड़ दिए रहते हैं, बंद नहीं करवाते हैं और वो ऐसे ही रहता है और पता चलता है कि उसी अकाउंट से जो है आपका मैपिंग किया हुआ है। तो आपको जो भी गवर्नमेंट से बेनिफिट मिलने वाला है, जो भी योजना के तहत मिलने वाला है, वो पैसा उसी अकाउंट में जाता है। तो ये एनपीसीआई करवाना बहुत ज्यादा जरूरी है। अभी दो साल से, एक दो साल से ये नियम बन गया है कि जो जिनका भी अकाउंट होल्डर जो भी हैं वो जब बताएंगे कि किस अकाउंट में, किस अकाउंट नंबर को जो है मैपिंग करना है, एनपीसीआई से मैपिंग करना है, तभी किया जाएगा। ये अब बैंक का नया रूल बन गया है। तो आप लोगों को ये जाकर के अपना चेक करना पड़ेगा कि आप लोगों का जो अकाउंट नंबर है वो एनपीसीआई से मैपिंग है कि नहीं। दूसरी बात, जितना भी अमाउंट सेंड किया जाता है जो भी योजना के तहत, वो आपके आधार नंबर के थ्रू होता है। तो आपके आधार नंबर के थ्रू जो भी अकाउंट मैपिंग किया रहेगा एनपीसीआई का, उसी में आपको पैसा आएगा। ठीक है, अब हम ये दे समझते हैं कि NPCI mapping को हम चेक कैसे करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है कि NPCI mapping को जो हम चेक कैसे करेंगे कि हमारा बैंक अकाउंट जो है NPCI mapping के साथ सही है या नहीं, NPCI mapping उसमें किया गया है कि नहीं। उसके लिए कुछ नहीं करना है, यहाँ पर आइए, आपको जाना है साइट पर, यूआईडीएआई आधार नंबर जब आप चेक भी करते हैं आधार कार्ड अपना, तो जो उसका ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर आना है। यहाँ पे देखिए यूआईडीएआई है, इस पे आपको क्लिक करना है। और इसको क्लिक करोगे, जैसे ये ओपन होगा उसमें आपको कौन-कौन से प्रोसेस करने हुए मैं सब बताऊंगी। और आप लोगों का जिस तरह से भी जो भी अकाउंट होगा मैपिंग किया हुआ, उसका नाम दे देगा कि इस एक नंबर बैंक से जो है आपका मैपिंग किया गया है। ठीक है, यहाँ पर आपको जो है इंग्लिश में आ जाना है, क्लिक कर देना है। अभी देखिए थोड़ा सा स्लो है साइट, ये ओपन हुआ। अभी आते हैं हम नीचे आएंगे, ठीक है, यहाँ पर आपको आना है आधार सर्विस में, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा आधार सर्विस, इसको क्लिक करना है। ठीक है, इसको हमने क्लिक किया। यस, यहाँ पे देखो ये ओपन हो चुका है। इसमें आपको कहाँ जाना है, यहाँ पर आपको आना है, नीचे आइए, नीचे आइए, आधार लिंकिंग स्टेटस आपको दिख रहा होगा, आधार लिंकिंग स्टेटस में आएंगे, इसको क्लिक करेंगे। जब आप यहाँ पे आधार लिंकिंग स्टेटस देखने को आएंगे तो यहाँ पे देखिए enter your 12 digit Aadhaar number और 16 डिजिट, डिजिट जो है वर्चुअल, तो यहाँ पे आपको आधार नंबर डालना है। अब मैं अपना आधार नंबर डाल करके आपको दिखा रही हूँ कि मेरा जो है मैपिंग है या नहीं। दो साल पहले ये बैंक ऑटोमेटिक अपने आप कर दिया करती थी, लेकिन अब जो है बैंक अपने आप नहीं करती है जब तक कि आप बताओगे नहीं कि आपका कौन सा अकाउंट जो है मैपिंग करना है। ठीक है, ये मैंने डाला, <clears throat> यहाँ पे आपको जो कैप्चा दिया गया है उसको डालना है, ओटीपी, आपको एक ओटीपी सेंड किया जाएगा <clears throat> जो आपका फ़ोन में आएगा। ओटीपी यहाँ पे पुट कर देंगे तो उसके बाद आपको आपका जो भी अपडेशन होगा वो आपको यहाँ पर दिखा देगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मुझे लिख, क्या स्टेटस आ रहा है, congratulation your Aadhaar bank mapping has been done. और ये किस अकाउंट से मेरा हुआ है, ये मेरा बैंक ऑफ इंडिया से हुआ है। तो ये आपको जो है इस तरह से आप चेक कर सकते हो कि आपका जो है अकाउंट नंबर मैपिंग है या नहीं, NPCI mapping किया गया है कि नहीं। और इतना याद रखना इसके जो मेन पॉइंट है कि आपका अगर चार या पाँच जितना भी अकाउंट है, एक ही किसी अकाउंट से, एक ही किसी बैंक अकाउंट से जो है आपका मैपिंग हो सकता है। तो अगर आप इस तरह से चेक करोगे और ऐसा लग रहा है आपका कि आपका नहीं किया गया है, यहाँ पे लिख देगा not done yet, अभी तक नहीं किया गया है, इस तरह से कुछ स्टेटस आ जाएगा। अगर ऐसा रहेगा तो आपको जाकर के जो है अपने बैंक में जाना है, या फिर आप ऑनलाइन भी करवा सकते हो बैंक मैपिंग, या फिर आप ज़्यादा बेटर रहेगा कि आप बैंक में चले जाएं, वहाँ से एक फॉर्म मिलेगा और उस फॉर्म को आप फिल कर दोगे, उसमें आपको आपका नाम, आपका बैंक अकाउंट, आपके ये सारी चीज़ें जो है जनरल बेसिक इन्फॉर्मेशन जो होता है वो आपको मांगेगा और आपको बैंक में सबमिट कर देना है। और वो बैंक वाले से आपको पूछ लेना है कि कितने दिन में मैपिंग हो जाएगी। तो वो आप जब करवा लोगे तो ये जो scholarship के पैसे का प्रॉब्लम आ रहा है कि यहाँ चला गया, वहाँ चला गया, या फिर आपको आ ही नहीं रहा, या रिजेक्टेड बाय बैंक लिख देता है, ये सारी चीज़ें जो है खत्म हो जाएंगी। तो याद रखना, किसी भी तरह के अगर आपको scholarship या किसी भी तरह के योजना का आपको बेनिफिट लेना है, चूंकि गवर्नमेंट अब डायरेक्टली आपके अकाउंट में दे रही है, तो आपका एक अकाउंट नंबर जो है एक NPCI mapping होना बहुत ज़रूरी है। तो ये चीज़ों को आपको समझना ज़रूरी है, ये क्या चीज़ें हैं। और रिजेक्टेड बाय बैंक अगर लिखा हुआ है तो आपको एक बार अपने बैंक में जाकर के पहले तो आप चेक कर लो अपना स्टेटस कि आपका है या नहीं, और फिर बैंक में जाकर के NPCI mapping आप करवा लीजिए। I hope कि ये पूरा जो कन्फ्यूज़न था वो क्लियर हो गया होगा, अभी कोई भी डाउट नहीं होगा। अगर कोई डाउट है तो आप इस वीडियो में कमेंट कर सकते हो या इंस्टाग्राम पे फॉलो करके हमें मैसेज कर सकते हो। फिर मिलूंगी, till then have a nice day.